अगले जन्म में क्या बनेंगे आप गरुड पुरान की इन आठ बातों में छिपा है सच गीता में कहा गया है कि आत्मा अजर अमर है जैसे व्यक्ति अपने कपड़ों को बदलता है आत्मा भी उसी प्रकार शरीर बदलती है गरुड पुरान में मनुष्य के कर्म का लेखा जोखा बताया गया है जिससे मनुष्य के पाप और पुर्णे निर्धारित होते है माननेता है कि व्यक्ति को अपने मृत्यों के बाद कर्मों के अधार पर स्वर्ग और नर्ख की प्राक्ति होती है गरुड पुरान में यह भी बताया गया है कि कर्मों के अधार पर अगले जन्म में रक्ति किस रूप में जन्म लेता है आईए ऐसे में जानते हैं कि गरुड पुरान इस पर क्या कहता है सबसे पहले बात करेंगे महिलाओ का शोशन करने वाले लोगों की जो लोग महिलाओ का शोशन करते हैं या कराते हैं वो अगले जन्म में भयानक रोगों से पीडित होते हैं मही अप्राकृतिक रूप से संबंद बनाने वाला अगले जन्म में नपुन्सक गुरु पत्नी के साथ दुराचार करने वाला कुष्ट रोगी होता है बात करते हैं धोका देने वालों की जिहां गरुड पुरान में बताया गया है कि जो मनुष्ये छल कपट और धोका देते हैं वो लोग अगले जीवन में उल्लू बनते हैं वही जूट गवाही देने वाला भी दूसरे जन्म में अंधा होकर पैदा होता है इसके साथ गरुड पुरान के अनुसार जो व्यक्ति हिंसा करके परिवार का पालन पोशन करते हैं जैसे लूट पाट जानवरों को सताना या शिकार खेलने वाले अगले जन्म में किसी कसाई हत्ते चड़ने वाले बकरा बनते हैं मही माता पिता या भाई बहन को प्रताडित करने वाले मनुष्य को अगला जन्म तो मिलता है लेकिन वह धर्ती पर नहीं आबाते क्योंकि उनके मृत्यू गर्भ में ही हो जाती है इसके साथ गुरू का अपमान यानि भगवान का अपमान ऐसा करना नर्क के द्वार खोलने जैसा है गरुड पुरान में कहा गया है कि गुरू से कुतर्क करने वाला शिश्य अगले जन्म में जल रहितवन में ब्रह्मराक्षस बनता है मही यदि कोई पुरुष महिलाओ वाला आच्रन करता है सुभाव में महिलाओ वाली आदते ले आता है तो ऐसे पुरुषों को अगले जन्म में स्त्री का रूप मिलता है अगर कोई मृत्यू के समय भगवान राम का नाम लेता है तो वे मुक्ति के मार्क पर अग्रसर हो जाता है इसलिए शास्त्रों में कहा गया है कि मरते समय राम का नाम लेना चाहिए महीं स्त्री की हत्या गर्वपात करने या कराने वाला भिल्ल रोगी गाय की हत्या कराने वाला मूर्ख और कुबड़ा ये दोनों नर्क की यातनाय भोगने के बाद अगले जन्म में चंडाल यूनी में ही पैदा होते हैं एसलिए कहा जाता है कि सदेव अपने कर्म सोच समझ कर ही करने चाहिए अपने कर्मों को अच्छा रखना चाहिए क्योंकि हम जैसे कर्म करते हैं बैसा ही हमें फल की प्राप्ति होती है फिलाल के लिए इतना ही ऐसी ही और जानकारियों के लिए आप देखते रहिए next 9 spiritual तब तक के लिए धन्यवाद